किसी जंगल में एक खूबसूरत सा छोटा सा घर था। उस घर के अंदर एक बकरी अपने तीन नन्हे बच्चों के साथ रहा करती थी। वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करती। बकरी का शौहर बकरा पुलिस वाला था। शाम को जब बकरा अपनी ड्यूटी से फारिग हो जाता तो वो गाड़ी में बैठकर घर के लिए रवाना हो जाता। एक दिन बकरा घर पहुँचा। उसने अपने बच्चों के साथ मिल बैठकर खाना खाया। फिर वो अपने बीवी बच्चों को लेकर सैर के लिए निकल पड़ा। वो गाड़ी में बैठे और पार्क में पहुँच गए। बकरे बकरी से बातें करने लगा और बच्चे खेलने लगे। शाम को जब बकरा घर के लिए रवाना हुआ तो रास्ते में बकरे ने देखा कि एक शेर का नन्हा बच्चा बेहोश पड़ा है। बकरा गाड़ी से निकला। उसने पुलिस वाला होने के नाते शेर के बच्चे को अपनी कमर पे उठाया और गाड़ी में बिठाकर अपने घर ले गया। अगले दिन बकरा शेर के नन्हे बच्चे को लेकर पुलिस स्टेशन चला गया। उसने अपने एसएचओ को बताया कि ये इसे जंगल में मिला है और बेहोश था ये। एसएचओ ने कहा, तुम बाहर जाओ, मैं इसके वालिद को कॉल करता हूँ। शेर को जैसे ही पता चला उसका बेटा मिल गया है, वो भागा भागा पुलिस स्टेशन में आया। उसने एसएचओ से बात की तो एसएचओ ने बताया कि ये इनके होनहार पुलिस ऑफिसर की वजह से हुआ है। शेर ने बकरे का शुक्रिया अदा किया और कहा, तुम मेरे महल आ जाना। बकरा बहुत खुश था। बकरा अगले दिन शेर के महल में चला गया। शेर ने बकरे को बहुत ज़्यादा सारा इनाम दिया और कहा, जाओ अपनी ज़िंदगी ऐश से गुजारो। बकरा सारा माल लेकर अपने घर गया। उसके बीवी बच्चे बहुत खुश हुए। अगले दिन वो अपना सामान पैक कर कर एयरपोर्ट पहुँच गए। वहाँ पर बकरा जहाज़ आने का इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही जहाज़ आया, वो लोग दुबई के लिए रवाना हो गए। बकरा अपने बीवी बच्चों को लेकर दुबई में पहुँचा। वहाँ पर उन्होंने एक होटल में अपनी सारी चीज़ें रखवा दी और दुबई घूमने के लिए चल पड़े। उन्होंने बुर्ज खलीफा देखा। उसके बाद वो दोबारा अपने मुल्क वापस आ गए।